नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending G K में। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले हैं I T B P का जो अभी पंद्रह सितंबर दो हज़ार तेईस को एग्जाम कंडक्ट हुआ है, टोटल तीन पारियों में। I T B P के अट्ठारह सितंबर को भी एग्जाम है ट्रेडमैन वगैरह के, सत्ताईस सितंबर को भी एग्जाम है। तो पंद्रह सितंबर का जस्ट आंसर के एग्जाम होने के बाद आ गई थी तीनों पारियों की। तो इन तीनों शिफ्ट में पूछे गए जीके के यहाँ पर सवाल देखने वाले पचास सवाल। वेटरनरी वाली शिफ्ट है उसमें दस जीके के सवाल थे, बाकी दो शिफ्ट है उसमें बीस बीस थे। तो पचास सवाल एक्स्ट्रा फैक्ट शायद कवर करेंगे तो लेटेस्ट पैटर्न का पता चलेगा। ये टी सी एस का एग्जाम पैटर्न है क्योंकि जो आंसर की का इंटरफेस है वो सेम टी सी एस वाला है। तो देखते हैं यहाँ पर टी सी एस ने जीके के किस टाइप से सवाल पूछे गए हैं। शुरुआत करते हैं यहाँ पर I T B P का जो एग्जाम कांस्टेबल पियोनीर का हुआ है, ये पंद्रह सितंबर को फर्स्ट शिफ्ट में हुआ है। इस शिफ्ट में पूछे गए बीस सवाल, उसके बाद और बाकी दो शिफ्टों में पूछे गए सवाल देखेंगे, एक्स्ट्रा फैक्ट साइड कवर करेंगे। आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो एस एस सी लेवल की, सभी एग्जाम्स के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो है। लेटेस्ट यदि आप पैटर्न के अनुसार तैयारी करते हो, सवाल लगातार देखते रहते हो, जो भी एग्जाम चलते रहते हैं और जीके के पैरेलल में आपके कोई भी गाइड से तैयारी चल रही है तो बहुत अच्छा खासा बूस्ट मिलता है, यहाँ से कॉन्फिडेंस बढ़ता है आपका। तो शुरुआत कर लेते हैं। यहाँ पर ये पी डी एफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। जीके के अतिरिक्त यहाँ पर हिंदी के भी सवाल हैं और इंग्लिश के भी हैं, मैथ्स रीजनिंग के भी हैं। तो अपन देखते हैं जीके। जो पी डी एफ डाउनलोड करना चाहते हैं वो टेलीग्राम लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, चेकआउट कीजिएगा पी डी एफ के लिए। सवाल नंबर वन देखिएगा, कौन सा कोशिकांग है कोशिकांग ए टी पी के रूप में ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए उत्तरदायी है? तो ए टी पी के लिए ऊर्जा आपको पता होगा कोशिका का पावर हाउस है, यानी ऊर्जा का ग्रह, पावर हाउस, शक्ति ग्रह कौन सा है? तो वो है सूत्रकणिका। वो है दोस्तों आपका माइटोकॉन्ड्रिया। सूत्रकणिका जैसे माइटोकॉन्ड्रिया कहा जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया ए टी पी के रूप में ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए उत्तरदायी है। ए टी पी को कोशिका की ऊर्जा मुद्रा कहा जाता है, ठीक है, ऊर्जा मुद्रा है वो ए टी पी को कहा जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया पावर प्लांट आप कह सकते हो। गोल्जी कोय है, गोल्जी बॉडी है, इसे कोशिका का जो कोशिका अणुओं का यातायात प्रबंधन या फिर ट्रैफिक पुलिस के नाम से जानते हो। बात करूं लाइसोसोम की तो ये पाचन का कार्य करता है, आत्मघाती थैली वो लाइसोसोम है। प्रोटीन की फैक्ट्री राइबोसोम को कहा जाता है। कोशिका झिल्ली कोशिका का रक्षक है। आगे बढ़े उससे पहले मैं आपको बता दूं, आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो, जब तक मॉक टेस्ट नहीं लगाते हो आपकी तैयारी कहीं ना कहीं अधूरी रह जाती है। पचास परसेंटेज तैयारी है स्मार्ट वर्क के तौर पर मॉक टेस्ट से ही संभव हो पाती है। मॉक टेस्ट के लिए टेस्ट बुक जैसे प्लेटफॉर्म से जरूर जुड़िएगा। न्यू कैंडिडेट जो अभी तक टेस्ट बुक पास नहीं लिया है तो अट्ठारह सितंबर आज लास्ट डेट है बेहतरीन ऑफर की। टेस्ट बुक पास प्रो आप ले सकते हो क्योंकि पास प्रो में बेहतरीन फीचर मिलता है। प्रीवियस ईयर के जो भी पेपर होते हैं वो मॉक फॉर्म में आप अटेम्प्ट कर सकते हो। और टेस्ट बुक पास का मतलब ही ये हुआ कि सभी एग्जाम्स के मॉक टेस्ट, यानी जितने भी स्टेट और सेंट्रल लेवल सात सौ प्लस एग्जाम्स के मॉक टेस्ट एक ही पास में मिल जाएंगे। यहाँ पर टी टी जी के कूपन कोड यूज़ करके आपको एक्स्ट्रा दस परसेंटेज का डिस्काउंट मिल जाएगा। ये डील केवल अट्ठारह सितंबर आज के लिए है, इस कूपन कोड से आप डिस्काउंट ले सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सभी एग्जाम्स के मॉक टेस्ट, यानी यहाँ पर आप देखेंगे छह सौ चालीस प्लस एग्जाम्स के मॉक टेस्ट और टेस्ट बुक पर लाखों कैंडिडेट ऑलरेडी एग्जाम देते, तो एग्जाम से यहाँ पर माहौल है, एग्जाम सा इंटरफेस है, सभी लैंग्वेज में आपको पेपर मिल जाता है और एक तरीके से एग्जाम के डैशबोर्ड के अकॉर्डिंग यहाँ पर अपनी तैयारी आप जारी रख सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टी टी जी के कूपन कोड के साथ में चेक कर सकते हो।
अगला सवाल है, एक इकोनॉमिक का सवाल पूछा गया है। दो हज़ार बाईस और तेईस में ज़्यादातर कंपनियां क्वाइट क्विटिंग की बात कर रही हैं, क्वाइट क्विटिंग की बात कर रही है, तो इसका अर्थ क्या हुआ? तो क्वाइट क्विटिंग का अर्थ हुआ न्यूनतम कार्य करना। एक तरीके से कर्मचारी जब आलसी हो जाते हैं ना, बस ऐसा काम चल जाए कि कंपनी से बाहर न निकाल दे, इस टाइप से वो काम चलाऊ कार्य करते हैं, तो वो होता है क्वाइट क्विटिंग कहा जाता है इकोनॉमिक्स में। तो क्वाइट क्विटिंग जब कर्मचारी अपनी नौकरी बनाए रखने के लिए न्यूनतम प्रयास करना जारी रखता है, मिनिमम प्रयास करता है, अपना और एफर्ट नहीं लगाता है जो कि कंपनी को और फायदा हो सके, तो नियोक्ता के लिए, एम्प्लॉयर के लिए अतिरिक्त प्रयास नहीं करते। इसका मतलब ये हो सकता है कि वो ना तो ज़्यादा बैठकों में भाग नहीं लेगा, लेगा तो बोलेगा नहीं, ठीक है, भाग तो लेना अनिवार्य है, तो वहाँ पर डिस्कस नहीं करेगा या फिर ओवर टाइम करने से इनकार करेगा। तो ये क्विट क्वाइट क्विटिंग इसे कहा जाता है, न्यूनतम कार्य करना, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है, निम्नलिखित में से कौन पशु साम्राज्य की एक विशिष्ट विशेषता है? तो यहाँ पर जो पेपर एक्चुअल में जो सेट किया था इंग्लिश में था और इन्होंने हिंदी में डायरेक्ट ट्रांसलेट किया था, तो थोड़ा कुछ अलग आपको टर्म देखने को मिल रही है। पशु साम्राज्य यानी यहाँ पर एनिमल किंगडम की बात हो रही है। एनिमल किंगडम में विशिष्ट विशेषता में देखिए फोटोसिंथेसिस है, ये पौधों में होता है, पशुओं में थोड़ा ही होता है प्रकाश संश्लेषण। स्वपोषी पोषण है, पौधे करते हैं स्वपोषी पोषण सूर्य से। और जो पशु किंगडम है इसके लिए एक ही हो जाएगा, यूकैरियोटिक कोशिकाएं हो जाएगी। बाकी कोशिका भित्ति भी प्लांट में होती है, कोशिका झिल्ली जरूर हो सकती है पशु साम्राज्य में, लेकिन कोशिका सेल वॉल है वो प्लांट में होती है, सेलुलोज से होती है, तो ये भी पशुओं से नहीं है, एनिमल से नहीं है। एनिमल की बात करें तो पूरी यूकैरियोटिक सेल्स मिलेगी आपको एक तरीके से, फुल यहाँ पर केंद्रयुक्त सेल, बहुकोशिकीय होंगे। पशु जो किंगडम है वो बहुकोशिकीय है, सभी जानवरों में विशेष प्रकार के टिश्यू पाए जाते हैं। अगला सवाल है, सदाबहार वनों के लिए प्रसिद्ध सुंदरवन भारत के किस राज्य में स्थित है? सुंदरवन है ये दोस्तों पश्चिम बंगाल में है, काफ़ी एग्जाम में आपने ये सवाल देखा होगा। सुंदरवन डेल्टा है ये पश्चिम बंगाल में, यहाँ पर मैंग्रोव टाइप के वन पाए जाते हैं। सदाबहार वन है, मैंग्रोव वन है, सदाबहार मैंग्रोव वन सुंदरवन डेल्टा में पाए जाते हैं। सुंदरवन डेल्टा बंगाल की खाड़ी के डेल्टा में गंगा, ब्रह्मपुत्र और मेघना नदियों के संगम द्वारा गठित एक मैंग्रोव वन पथ है। तो सुंदरवन डेल्टा है पश्चिम बंगाल में, गंगा, ब्रह्मपुत्र, मेघना नदियों के संगम पर सबसे बड़ा डेल्टा के नाम पर सुंदरवन के नाम से जाना जाता है। पश्चिम बंगाल में वनों में सबसे बड़ा डेल्टा है ये। और नेक्स्ट यहाँ पर बात करें, भारत में दशकीय जनगणना किस संगठन के द्वारा आयोजित की जाती है? तो जनगणना होती है हमेशा आपको पता होगा गृह मंत्रालय के। अब जनगणना है जैसे दो हज़ार ग्यारह में थी पंद्रहवीं जनगणना, स्वतंत्रता के बाद दो हज़ार ग्यारह में सातवीं जनगणना थी। तो ये गृह मंत्रालय कराता है जनगणना, ध्यान रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट सवाल दो। और जनगणना उन्नीस सौ इक्यावन के बाद सभी जनगणनाएं उन्नीस सौ अड़तालीस की जनगणना एक्ट के तहत कराई जाती है। अब जनगणनाएं हैं उन्नीस सौ अड़तालीस की सेंसस एक्ट के अधीन होती हैं। दो हज़ार ग्यारह देश की अट्ठारह सौ बहत्तर से पंद्रहवीं जनगणना, आज़ादी के बाद सातवीं है। जनगणना दो हज़ार इक्कीस है, ये आठवीं अनुसूची की बाईस भाषाओं में उनमें से अट्ठारह भाषाओं में आयोजित होगी। जो इक्कीस में सोलहवीं जनगणना है वो टोटल अट्ठारह भाषाओं में आयोजित हो रही है। ये सितंबर अक्टूबर से इसका कार्य कंटिन्यू हो रहा है। दो हज़ार तेईस में कोविड के कारण डिले हो रहा है, जबकि जनगणना दो हज़ार ग्यारह है वो सोलह भाषाओं में थी, तो इक्कीस वाले अट्ठारह में दो और हैं। प्रथम जनगणना कब हुई थी? लॉर्ड मेयो के काल में हुई थी अट्ठारह सौ बहत्तर में, और नियमित जनगणना की शुरुआत अट्ठारह सौ इक्यासी में हुई है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, सरकारी बजट के रेफरेंस में राजकोषीय घाटा शब्द का क्या अर्थ है? राजकोषीय घाटा का मतलब है घाटा कब हुआ? जब आपने खर्च ज़्यादा कर दिया, राजस्व जो प्राप्ति है उससे अधिक आपने व्यय किया। इजी सवाल है। अगला सवाल जो आपको पूछा, भारतीय संविधान के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? जिन्होंने ड्राफ्ट तैयार किया था, संविधान का मसौदा तैयार किया था, प्रारूप पूरा तैयार किया था, वो भीमराव अंबेडकर जी ने किया था। तो इन्हें भारतीय संविधान के जनक या फिर जो संविधान की ड्राफ्टिंग कमेटी है उनके ये चेयरमैन थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। आपको पूछ लें संविधान का जो प्रारूप प्रारूप तैयार किया गया था उसमें टोटल कितने मेंबर्स थे? तो प्रारूप समिति के सात सदस्य हैं। पूछे कौन था कौन नहीं था। अध्यक्ष के तौर पर भीमराव अंबेडकर जी थे और छह और सदस्य थे। और सदस्य में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, कन्हैयालाल माणिक्यलाल मुंशी, एन गोपाल स्वामी अयंगर थे, अल्लादी कृष्ण स्वामी अयंगर थे, एन माधवराज अब बी एल मित्तल के स्थान पर आए थे, पहले बी एल मित्तल थे, इनके स्थान पर एन माधवराज आए। टी टी कृष्णमाचार्य ये डी पी खेतान के स्थान पर आए थे, और मोहम्मद सादुल्ला। तो ये सात मेंबर लास्ट में रहे थे। पहले थे D P Khaitan, B L Mittal है, इनके स्थान पर एम, आपको पूछ ले मित्तल के स्थान पर माधवराज आए, खेतान के स्थान पर के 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 कृष्णमाचार्य आए, और बाकी भीमराव अम्बेडकर, कन्हैयालाल माणिक्यलाल मुंशी, एन गोपाल स्वामी अयंगर, अल्लादी कृष्ण स्वामी अयंगर, ये थे सदस्य। और संविधान की बात करें तो छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत किया गया और जो प्रभावी रूप से छब्बीस जनवरी को आया उन्नीस सौ पचास को, और छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ये एक तरीके से अंगीकृत है, पारित हुआ था। संविधान बनने में दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन वो लगे थे। दो हज़ार तेईस में भारत में कौन सा पर्यावरणीय मुद्दा नहीं है? पर्यावरणीय मुद्दा ईवी इलेक्ट्रिक व्हीकल विनिर्माण वाला नहीं है। बाकी जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, अपशिष्ट प्रबंधन, ये सभी पर्यावरणीय मुद्दे थे। ईवी इलेक्ट्रिक व्हीकल विनिर्माण इससे पहले दो हज़ार बाईस में मुद्दा रहा था। भारत सरकार ने फैम टू, आपको पूछ ले फैम है ये किससे संबंधित है? फैम यानी faster adoption and manufacturing of hybrid electric vehicle. तो इलेक्ट्रिक व्हीकल की स्कीम है फैम टू है, ये ईवी निर्माण से संबंधित है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट वाले यहाँ पर अपने महलों और वास्तुकला के लिए प्रसिद्ध जयपुर शहर है, जलवायु का अनुभव करता है। जो जयपुर है राजस्थान में है तो रेगिस्तानी जलवायु, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए जलवायु की बात आई है तो उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन की बात करें तो ये भारत के सबसे व्यापक वन है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। आपको पूछ ले मानसून वन कहा जाता है तो वो उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन है, जो कि मानसून वन जहां पर वर्षा होती है दो सौ सेंटीमीटर से सत्तर सेंटीमीटर के बीच में। उष्णकटिबंधीय नम पर्णपाती के बाद उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती आते हैं। पर्णपाती वन भारत में सबसे बड़े वन हैं जो कि साठ फीसदी से अधिक है। पर्णपाती में भी नम ज़्यादा है, उसके बाद शुष्क है। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन में आर्द्र है, नम पर्णपाती वन और शुष्क पर्णपाती वन। तो आर्द्र पर्णपाती वन कौन से हैं? साल, सागौन, शीशम, हर्रा, बहेड़ा, आंवला, सेमल, कुसुम, चंदन, ये हैं आर्द्र पर्णपाती वन। और शुष्क में तेंदु, पलास, अमलतास, बेल, खेर, धावड़ा ये शुष्क है जो सत्तर से सौ सेंटीमीटर जहाँ पर वर्षा होती है। उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन में बबूल, बेर, खजूर, ये सवाल मैंने काफ़ी बार देखे हैं। वनों का प्रकार का कौन से वन कहाँ पर पाए जाते हैं, तो बबूल, बेर, खजूर, नीम, खैर, खेजड़ी, पलास, घास, ये उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन है। उष्णकटिबंधीय सदाबहार एवं असदाबहार वन रोजवुड, महोगनी, एनी, एबनी जो दो सौ सेंटीमीटर से अधिक और औसत तापमान बाईस डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक हो वहां पर। नेक्स्ट सवाल, पांचवें राष्ट्रीय परिवार और स्वास्थ्य सर्वेक्षण जो कि दो हज़ार उन्नीस और इक्कीस वाला पांचवा राष्ट्रीय परिवार और स्वास्थ्य सर्वेक्षण है, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे है, इसके अकॉर्डिंग किस लिंग की जनसंख्या सबसे अधिक है? अब देखिए जो पांचवा राष्ट्रीय परिवार और स्वास्थ्य सर्वेक्षण हुआ है इसमें जो जनसंख्या सबसे अधिक है महिला की है। महिला की कितनी है? एक हज़ार पुरुष पर एक हज़ार बीस महिला। सेम सवाल नेक्स्ट स्टेप में पूछा जाएगा कि कितनी है लिंगानुपात इस स्वास्थ्य सर्वेक्षण पांचवें के अकॉर्डिंग, तो एक हज़ार बीस महिला है, यानी महिला ज़्यादा है पुरुषों से। और इसी स्वास्थ्य सर्वेक्षण में जो सेक्स रेशियो बर्थ के समय, जन्म के समय लिंगानुपात है वो है नौ सौ उनतीस नौ सौ उनतीस गर्ल्स पर एक हज़ार बॉयज़। तो एक हज़ार बॉयज़ में जो सेक्स रेशियो बर्थ जन्म के समय वो कम है गर्ल्स का, नौ सौ उनतीस है, ध्यान रखिएगा। सेक्स रेशियो एट बर्थ जो पांचवें राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण के अकॉर्डिंग नौ सौ उनतीस है और ओवरऑल है एक हज़ार बीस। भारत में केवल पांच राज्य हैं जहां पर प्रजनन दर है वो उच्च है, दो पॉइंट एक से ज़्यादा है। तो सबसे अधिक बिहार, मेघालय, उत्तर प्रदेश, झारखंड, मणिपुर, यहाँ पर प्रजनन दर है वो दो पॉइंट एक से ज़्यादा है। प्रजनन दर का मतलब एक महिला अपने प्रजनन काल में एवरेज कितने बच्चे हैं वो जन्म देती है, तो वो दो पॉइंट एक निकल के आ रहा है। नेक्स्ट यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा दो हज़ार तेईस के लिए भारत में एक सामाजिक मुद्दा है? दो हज़ार तेईस के लिए बेरोजगारी हो जाएगा, इजी सवाल, विकल्प के अकॉर्डिंग आप कर सकते थे। कौन सी भाषा सामान्य भाषा के रूप में कार्य करती है और भारत के विभिन्न क्षेत्रों में व्यापक रूप से बोली जाती है? तो इनमें आप देखेंगे इजी सवाल है, हिंदी भाषा है भारत में सबसे अधिक बोली जाती है। और भाषा जनगणना की बात करें दो हज़ार ग्यारह के अकॉर्डिंग भारत में टोटल भाषाएं हैं उन्नीस हज़ार भाषा प्लस बोलियां हैं वो उन्नीस हज़ार पाँच सौ उनहत्तर भाषाएं और बोलियां मातृभाषा के रूप में बोली जाती है। तो उन्नीस हज़ार पाँच सौ उनहत्तर टोटल बोलियां हैं, भाषाएं हैं। दो हज़ार ग्यारह सेंसस बताती है कि हिंदी भारत की सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा है। हिंदी को मातृभाषा के रूप में बोलने वालों की संख्या कितने फीसदी आपको पूछ ले तो हिंदी को मातृभाषा के रूप में बोलने वालों की संख्या है वो तैंतालीस पॉइंट तिरसठ फीसदी, वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, तैंतालीस पॉइंट तिरसठ फीसदी है वो हिंदी बोलते हैं मातृभाषा के रूप में, जो कि दो हज़ार एक में थी इकतालीस पॉइंट जीरो तीन, अभी है तैंतालीस पॉइंट तिरसठ। हिंदी के बाद सेकंड जो भाषा बोली जाती है ये काफ़ी बार पूछा गया है, विश्व स्तर पर भी पूछा हुआ है, बंगाली भाषा बोली जाती है। हिंदी के बाद भारत में सबसे अधिक बंगाली बोलते हैं। बंगाली कितने बोलते हैं? आठ पॉइंट जीरो तीन फीसदी है वो बंगाली बोली जाती है, ठीक है। तो बंगाली याद रखिएगा आठ पॉइंट जीरो तीन, हिंदी है तैंतालीस पॉइंट तिरसठ। थर्ड बोली जाती है मराठी छः पॉइंट छियासी, उसके बाद चौथे स्थान पर बोली जाती है तेलुगु, ठीक है, तीसरे स्थान पर मराठी। अब हिंदी, बंगाली, मराठी, चौथे स्थान पर तेलुगु, फिर तमिल है, तो तमिल से तेलुगु ज़्यादा है।
पांचवें स्थान पर तमिल, छठे स्थान पर गुजराती, सातवें स्थान पर उर्दू बोली जाती है। और आठवीं अनुसूची में जो बाईस भाषाएं हैं उनमें सबसे कम बोली जाने वाली भाषा है वो दोस्तों संस्कृत है। और ये बाईस तो आठवीं अनुसूची में शेड्यूल्ड भाषाएं हैं। इसके अतिरिक्त गैर अनुसूचित भाषा में सबसे अधिक बोली जाती है वो भीली भाषा है। एक पॉइंट चार जीरो चार करोड़ भीली है सबसे अधिक गैर अनुसूचित भाषा जो बोली जाती है। पिछली जनगणना दो हज़ार एक की तुलना में अनुसूचित भाषाओं में जो बाईस भाषाएं हैं उनमें उर्दू और कोंकणी ही दो भाषाएं हैं जिनके बोलने वालों की संख्या घटी है। भाषा में वैसे बोलने वालों की संख्या बढ़ती है लेकिन उर्दू और कोंकणी की संख्या घटी है, ध्यान रखिएगा, उर्दू और कोंकणी। नेक्स्ट सवाल है, कौन सी नृत्य शैली की मुद्राएं मंदिर की मूर्तियों में पाई जाने वाली मुद्राओं की नकल करती है? तो ये अच्छा सवाल है। कौन सी नृत्य शैली? ओडिसी नृत्य शैली है। इसमें जो डांसर्स हैं उनकी जो मुद्राएं हैं, एक्शंस हैं, वो मूर्तियों में पाई जाने वाली मुद्राओं की नकल करती है ओडिसी डांसिंग स्टाइल। विकल्प में आप देखेंगे सालमा, आप कहेंगे ये कौन सा डांस है, कौन से स्टेट का, भारत का? तो सालमा कोई भारत के स्टेट का डांस नहीं है, अमेरिका का डांस है, यू एस ए का डांस है। उन्नीस सौ साठ में न्यूयॉर्क सिटी में पॉपुलर हुआ था। अगला सवाल है, जुलाई इक्कीस से सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय की कैबिनेट मंत्री कौन है? तो सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के कैबिनेट मंत्री हैं वो डॉक्टर वीरेंद्र कुमार, करेक्ट हो जाएगा वीरेंद्र कुमार। नेक्स्ट वन देखते हैं, ब्रिटिश शासन से भारत की तत्काल स्वतंत्रता की मांग के लिए भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष में शुरू किया गया था? उन्नीस सौ बयालीस में। भारत छोड़ो आंदोलन उन्नीस सौ बयासी में। भारत छोड़ो प्रस्ताव का मसौदा ड्राफ्टिंग किसने की थी? भारत छोड़ो प्रस्ताव आंदोलन की ड्राफ्टिंग की थी जवाहरलाल नेहरू ने तैयार किया था। भारत छोड़ो प्रस्ताव है वो मसौदा है, ड्राफ्टिंग जवाहरलाल नेहरू ने तैयार किया था। इंपॉर्टेंट है। एक भारत छोड़ो का नारा भी है, ये महात्मा गांधी ने आम लोगों तक ये नारा पहुंचाया है भारत छोड़ो को, लेकिन इस नारे को लिखा था, वो नारा है ये मेहर अली ने लिखा था। भारत छोड़ो को नारा मेहर अली, ध्यान रखिएगा, मेहर अली ने लिखा था और महात्मा गांधी ने आगे प्रचारित किया था। भारत छोड़ो ड्राफ्टिंग जवाहरलाल नेहरू जी ने तैयार की। भारत छोड़ो आंदोलन उन्नीस सौ बयालीस में कहाँ से शुरू हुआ? तो ये मुंबई के ग्वालियर टैंक मैदान में भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव पारित हुआ था। ये बात है दोस्तों आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस, आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव पारित हुआ और ये हुआ है ग्वालियर टैंक मैदान मुंबई में। नेक्स्ट अपन सवाल देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार है? तो भारत का ज्ञानपीठ अवार्ड है, सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार है। ये ज्ञानपीठ अवार्ड किसी एक भाषा में दिया जाता है। एक कौन सी भाषा? आठवीं अनुसूची में बाईस भाषा प्लस इंग्लिश, इनमें से किसी एक भाषा में हर वर्ष ज्ञानपीठ अवार्ड है वो दिया जाता है। आपको पूछ ले पहला ज्ञानपीठ अवार्ड कब दिया गया था? पहला ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया उन्नीस सौ पैंसठ में। उन्नीस सौ पैंसठ में पहला ज्ञानपीठ अवार्ड किसे दिया गया? तो जी शंकर कुरूप को दिया गया मलयालम भाषा में उन्नीस सौ पैंसठ में पहला Jnanpith award. Latest Jnanpith award की बात करूँ तो दो हज़ार बाईस में ज्ञानपीठ अवार्ड है वो सत्तावनवां ज्ञानपीठ अवार्ड है, ये दामोदर माउजो को दिया गया है। तो दामोदर माउजो को दिया गया है कोंकणी भाषा के लिए। तो आपको पूछ ले लेटेस्ट दो हज़ार बाईस का ज्ञानपीठ अवार्ड है भारत का सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान ज्ञानपीठ अवार्ड दो हज़ार बाईस में दामोदर मोजू, मोदी नहीं, दामोदर मोदी मत कर लेना, दामोदर मोजो ज्ञानपीठ है। मोदी जी में ज्ञान है भरा हुआ है एकदम।
तो ज्ञानपीठ दो हज़ार बाईस का दामोदर मोजो को दिया है कोंकणी भाषा के लिए। भाषा का पूछ रहे तो आप कहेंगे कोंकणी, कोंकणी। अब विकल्प में व्यास सम्मान भी था जो कि के के बिरला फाउंडेशन देती है व्यास सम्मान हिंदी में। ये व्यास सम्मान हिंदी में दिया जाता है। पिछले दस वर्षों की जो रचनाएं हैं उन हेतु मिलेगा व्यास सम्मान हिंदी में साहित्यिक रचना को के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा। तो दो हज़ार बाईस में व्यास सम्मान ज्ञान चतुर्वेदी को दिया गया। यहाँ पर भी ज्ञानपीठ अवार्ड है और व्यास सम्मान भी ज्ञान को दे दिया। ज्ञान चतुर्वेदी को उनका उपन्यास था पागलखाना। पागलखाना उपन्यास आपको पूछ ले, इस टाइप से पूछा जाता है। जो लेटेस्ट साहित्यिक अवार्ड किसी को दिया गया है उनका रचनाएं पूछ लेते हैं। आपको पूछ ले पागलखाना उपन्यास के लेखक कौन है, तो आप कहेंगे ज्ञान चतुर्वेदी। नेक्स्ट सवाल है चोल राजवंश। दक्षिण भारत में चोल राजवंश है इतिहास में सबसे महत्वपूर्ण राजवंशों में से था। चोल साम्राज्य की राजधानी वर्तमान में किस राज्य में है? चोल साम्राज्य की राजधानी, जितनी भी राजधानी रही है चोल किंगडम की, वो तमिलनाडु में थी। अब चोल की बात करें तो दो टाइप से आपको राजधानी देखने को मिलेगी। एक तो पूर्वी चोलों की राजधानी, जो प्रारंभिक चोल थे पूर्व में, उनकी राजधानी ये रही है उरैयूर रही है, पुम्बुहार रही है, तिरुवरूर रही है। तो तिरुवरूर है, उरियेर है, पुम्बुहार, ये तीनों ही तमिलनाडु में है। मध्यकालीन चोलों की राजधानी है वो पजाईराई रही है, तंजावुर रही है, गंगाई कोड़ा चोलापुरम। तो तंजावुर आपको ज़्यादातर देखने को मिलेगा, ये तमिलनाडु में। तो चोलों की राजधानी तमिलनाडु में। इसके अतिरिक्त प्रमुख वंशों की राजधानी की बात करूँ, ये कौन से राज्य में वर्तमान में और कहाँ पर है? देखिए बात करें मौर्य वंश की राजधानी तो पाटलिपुत्र है, जो कि पटना को कहा जाता था पाटलिपुत्र पहले, बिहार में से ही पटना। चालुक्य की राजधानी है वातापी, या वातापी को बादामी भी कहा जाता है। वातापी या बादामी चालुक्य राजवंश की राजधानी है, ये दोस्तों कर्नाटक में है। वातापी या बादामी राजधानी। तो चालुक्य की राजधानी पूछ ले कौन से राज्य में, तो आप कहेंगे कर्नाटक में है वातापी या बादामी। पांड्य वंश की राजधानी मदुरई तमिलनाडु में है। काकतीय वंश की राजधानी वारंगल तेलंगाना में, वारंगल तेलंगाना। सातवाहन डायनेस्टी की राजधानी पैठन या प्रतिष्ठान, जो कि महाराष्ट्र में है, प्रतिष्ठान सातवाहन वंश की है। बहमनी साम्राज्य की राजधानी है गुलबर्गा है। अब गुलबर्गा को दोस्तों कलबुर्गी भी कहा जाता है अभी। गुलबर्गा जो कि कर्नाटक में है, बहमनी की कर्नाटक में है, बीदर भी कर्नाटक में। तो गुलबर्गा और बीदर है बहमनी साम्राज्य की राजधानी, दोनों ही कर्नाटक में। शुंग डायनेस्टी की राजधानी और मौर्य की वो पाटलिपुत्र है। बाद में विदिशा भी थी शुंग डायनेस्टी की। राष्ट्रकूट वंश की राजधानी मान्यखेत है। मान्यखेत दोस्तों मालखेड़ को कहा जाता था। राष्ट्रकूट वंश की राजधानी मान्यखेत या फिर मालखेड़ जो कि कर्नाटक में है। चोलों की हो चुकी है। हर्षवर्धन के काल में जो राजधानी थी वो थी थानेसर हरियाणा में, और बाद में हर्षवर्धन के काल में कन्नौज में भी राजधानी रही है, जो कि उत्तर प्रदेश में कन्नौज है और थानेश्वर हरियाणा में। कनिष्क के काल में पुरुषपुरा, पुरुषपुरा दोस्तों पेशावर पाकिस्तान में है। शिवाजी के काल में रायगढ़ राजधानी थी महाराष्ट्र में है। टीपू सुल्तान के समय श्री रंगपट्टनम राजधानी थी कर्नाटक में। तो ये सभी राजधानियां वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों।
नेक्स्ट अपना सवाल है, जुलाई दो हज़ार तेईस में चल रहा देवधर ट्रॉफी खेलकूद प्रतियोगिता किस खेल से संबंधित है? तो जुलाई दो हज़ार तेईस से चल रही, ये दो हज़ार तेईस में जो देवधर ट्रॉफी खेलकूद हुआ है ये क्रिकेट का टूर्नामेंट है देवधर ट्रॉफी, जो कि साउथ जोन ने जीता है। तो Deodhar trophy cricket tournament south zone ने दो हज़ार तेईस में जीता है। प्लेयर ऑफ the series इसमें रियान पराग रहे हैं, राजस्थान रॉयल्स में फ्लॉप रहने वाले खिलाड़ी यहाँ पर प्लेयर ऑफ the series रहे हैं देवधर ट्रॉफी में। ईस्ट जोन से खेलते हैं रियान पराग, तीन सौ चौवन रन हाईएस्ट रन बनाए थे। क्रिकेट की ट्रॉफी है देवधर ट्रॉफी, साउथ जोन ने जीती है भाई, दक्षिण ने जीत ली है। किसने Deccan geographical society of India के द्वारा सर्वश्रेष्ठ भूगोल शिक्षक पुरस्कार दो हज़ार तेईस जीता है? सर्वश्रेष्ठ भूगोल शिक्षक पुरस्कार दो हज़ार तेईस है वो सालेहा जमाल ने जीता है। तो Deccan geographical society of India के द्वारा सर्वश्रेष्ठ भूगोल शिक्षक पुरस्कार दो हज़ार तेईस करंट अफेयर्स का सवाल है ये दोस्तों, सालेहा जमाल ने जीता है। नेक्स्ट यहाँ पर कंटिन्यू करते हैं बीस बीसवां सवाल इस शिफ्ट का, भारतीय संविधान का कौन सा भाग मौलिक कर्तव्य है? इजी सवाल है। मौलिक कर्तव्य है भाग चार क या फिर चार ए में, आर्टिकल इक्यावन ए में आपको फंडामेंटल ड्यूटीज मिलेगी। फंडामेंटल ड्यूटीज है मिनी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट जो है बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के जरिए मौलिक कर्तव्य दस ऐड किए गए थे शुरुआत में, अभी ग्यारह है, बाद में दो हज़ार दो में ग्यारहवां ऐड हुआ है। तो स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर मौलिक कर्तव्य ऐड हुए थे। तो यहाँ पर बीस सवाल इस शिफ्ट के कंप्लीट होते हुए। नेक्स्ट जो शिफ्ट है वो दोस्तों पंद्रह सितंबर की सेकंड शिफ्ट है, हेड कांस्टेबल ड्रेसर वेटेनरी। तो वेटेनरी की शिफ्ट है, इसमें वेटेनरी से संबंधित अलग से सवाल पूछे गए थे। तो जीके के केवल दस सवाल थे, देख लेते हैं इस शिफ्ट के दस सवाल, ठीक है। बाकी हिंदी के भी यहाँ पर दस सवाल पूछे गए हैं और जीके के ये दस सवाल देखते हैं। जनरल अवेयरनेस दो हज़ार ग्यारह के सेंसस के अकॉर्डिंग भारत में स्त्रियों की साक्षरता दर क्या थी? स्त्रियों की विमन की साक्षरता दर की बात करें दो हज़ार ग्यारह के शुरुआती डाटा में ये जो मिल रहा है चौंसठ पॉइंट छः फीसदी है। वैसे महिलाओं की साक्षरता है पैंसठ पॉइंट छियालीस। एग्जैक्ट जो डाटा बाद में आया अपडेट होके, महिलाओं की साक्षरता पैंसठ पॉइंट छियालीस और पुरुषों की है बयासी पॉइंट चौदह। आगे इससे और सवाल पूछा जाएगा इनके मध्य अंतर कितना है, ठीक है। और अब दो हज़ार ग्यारह की जनगणना में टोटल साक्षरता दर है, लिटरेसी रेट है, साक्षरता दर है वो चौहत्तर पॉइंट जीरो चार फीसदी है, ठीक है। इसमें पुरुष है वो बयासी है, महिला है वो पैंसठ है, ठीक है। पुरुष बयासी, महिला पैंसठ, महिला पैंसठ, पुरुष बयासी। और नेशनल फैमिली स्वास्थ्य सर्वेक्षण यानी N F H S national family health survey पाँच के अकॉर्डिंग दो हज़ार उन्नीस से इक्कीस में ये सर्वे का डाटा है। इसके अकॉर्डिंग साक्षरता दर भारत की चौहत्तर नहीं सतहत्तर पॉइंट सात है। तो लेटेस्ट डेटा बताता है कि साक्षरता दर सतहत्तर पॉइंट सात है, क्योंकि नेशनल फैमिली स्वास्थ्य सर्वेक्षण से फर्स्ट शिफ्ट में सवाल है तो आप सेकंड शिफ्ट में भी यहाँ पर थोड़ा डाटा याद रखना होगा कि इस सर्वे के अकॉर्डिंग लिटरेसी रेट कितनी है, सेंसस के अकॉर्डिंग कितनी है। सर्वे के अकॉर्डिंग है सतहत्तर पॉइंट सात, इस सर्वे के अकॉर्डिंग पुरुषों की है वो चौरासी पॉइंट चार है और उसमें थी आपके बयासी, यहाँ पर चौरासी, महिला की उसमें पैंसठ है तो यहाँ पर इकहत्तर पॉइंट पाँच है।
सर्वे के अकॉर्डिंग आंध्र प्रदेश की साक्षरता दर छियासठ पॉइंट चार भारत के सभी राज्यों में सबसे कम है आंध्र प्रदेश की, और केरल की सबसे अधिक है। इस सर्वे के अकॉर्डिंग आंध्रा की सबसे कम, केरल की छियानवे पॉइंट दो सबसे अधिक है, दिल्ली की सेकंड स्थान पर है। ठीक है, नेक्स्ट अपना सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा नोडल मंत्रालय भारत में सतत विकास लक्ष्य फर्स्ट के कार्यान्वयन के लिए जिम्मेदार है? टोटल एस डी जी है कितने? सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल टोटल है सत्रह। आपको एस डी जी वन का पूछा है, एस डी जी वन को कौन हैंडल कर रहा है? एस डी जी वन को ग्रामीण विकास मंत्रालय। अब एस डी जी वन है क्या? गरीबी समाप्त करना। गरीबी समाप्त करना तो ग्रामीण विकास मंत्रालय को ये काम दिया गया है गरीबी समाप्त करने के लिए। तो टोटल सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल हैं, इसको कंप्लीट करना है। जैसे गरीबी समाप्त करना, अच्छा स्वास्थ्य है, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा है, भूखमरी खत्म करना। ये लक्ष्य है कि दो हज़ार तीस तक ये सारे गोल हासिल हो जाए। सत्रह का सत्रह गोल दो हज़ार तीस तक हासिल हो जाए, दो हज़ार तीस तक का लक्ष्य है। ये लक्ष्य कोई भारत ने नहीं बनाया, ये यू एन का लक्ष्य है। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल यानी सतत विकास लक्ष्य के लिए जो गोल निर्धारित किए थे दो हज़ार पंद्रह सितंबर दो हज़ार पंद्रह में, उन्होंने बताया कि अगले पंद्रह साल यानी दो हज़ार पंद्रह प्लस पंद्रह दो हज़ार तीस तक सत्रह लक्ष्य हासिल करने हैं। दो हज़ार सोलह से जो प्रभावी रूप से लागू हुआ दो हज़ार तीस तक सत्रह गोल कौन कौन से ध्यान रखिएगा। आगे और सवाल पूछा जाएगा कि जो सतत विकास लक्ष्य है ये किसने शुरू किया था, ये जो टारगेट किसने फिक्स किया। सतत विकास लक्ष्य है ये यू एन के द्वारा, United United Nation General Assembly ने किया था, दो हज़ार पंद्रह सोलह में किया था। दो हज़ार तेईस तक का टारगेट है। सत्रह गोल में सवाल पूछा जाता है, चौथा गोल कौन सा है, तीसरा कौन सा, दूसरा कौन सा है, ये सवाल टी सी एस में ऑलरेडी पूछे हुए हैं। तो मैं आपको सत्रह के सत्रह गोल बता देता हूँ। पहला गोल है गरीबी खत्म करो, दूसरा गोल है भुखमरी समाप्त करो, तीसरा है अपना स्वास्थ्य अच्छा हो, चौथा है शिक्षा अच्छी हो, पांचवा है लैंगिक समानता है, कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए लिंग के आधार पर, जेंडर के आधार पर, छठा है साफ पानी है, सातवां सस्ती और स्वच्छ ऊर्जा है, सातवां ऊर्जा है, आठवां अच्छा काम और आर्थिक विकास को बढ़ावा देना है, आर्थिक विकास और अच्छा काम, नौवां उद्योग नवाचार और बुनियादी ढांचे का विकास, दसवां असमानता को आपको समाप्त करना है, दस में असमानता, ग्यारह में समावेशी शहरी और सामुदायिक विकास, बारह में जिम्मेदारी के साथ उपभोग और उत्पादन, तेरह में जलवायु परिवर्तन, चौदह में महासागर समुद्र समुद्री जल संसाधनों का किस प्रकार संरक्षण करना है, पंद्रह में भूमि पर जीवन पारिस्थितिकी तंत्र का सतत उपयोग, सोलह में शांतिपूर्ण और समावेशी समाज को बढ़ावा और सभी तक न्याय की पहुंच, सत्रह है अपना लास्ट लक्ष्य है, लक्ष्य प्राप्ति में सामुदायिक समूह जो सामूहिक साझेदारी है वो सत्रहवां गोल है। नेक्स्ट अपन सवाल देखते हैं, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद विधि के समक्ष समानता समता के उपबंध से संबंधित है? कानून के लिए सभी समान है, विधि के समक्ष समानता है। आर्टिकल आपको चौदह से लेकर अठारह तक देखने को मिलेंगे। आर्टिकल चौदह से अठारह समानता का अधिकार बताता है, तो आर्टिकल चौदह से अठारह है समानता का अधिकार, लेकिन जो विधि के समक्ष समता समानता है वो आर्टिकल सोलह में, ठीक है। आर्टिकल सोलह में विधि के समक्ष समानता है, विधि के लिए, कानून के लिए। आर्टिकल पंद्रह में धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर कोई विभेद नहीं होगा। सोलह में लोक नियोजन के विषय में समानता है, नौकरी सभी को समान अवसर मिले। अस्पृश्यता का अंत सत्रहवां है, उपाधियों का अंत है अठारहवां है। उपाधि का अंत का मतलब आपके आगे कोई उपाधि न लगा सकते हो आप बिना किसी अनुमति के आपके आगे सर वगैरह ऐसे कुछ उपाधि आप नहीं लगा सकती। आर्टिकल सोलह यहाँ पर हो गया विधि के समक्ष समानता, तो ये समानता के अधिकार से सवाल था। जनवरी दो हज़ार तेईस में खेलो इंडिया यूथ गेम में निम्नलिखित में से कौन सा खेल जोड़ा गया? अब खेलो इंडिया यूथ गेम्स में दो हज़ार तेईस में टोटल चार स्पोर्ट जोड़े गए हैं। चार स्पोर्ट कौन से हैं? कयाकिंग, कैनोइंग, कैनोई सेलोम, ये सभी कयाकिंग, कैनोइंग हैं। ये पानी में जो बोटिंग वाली होती हैं, कयाकिंग भी होती है, कैनोइंग भी होती है और कैनोई सेलोम है। इसके अतिरिक्त एक और है, चौथा फेंसिंग है, जिसे आप तलवारबाजी बोलते हो। तलवारबाजी है, भवानी देवी जो तलवारबाजी ओलंपिक में गई थी पहली महिला, तो फेंसिंग भी ऐड कर दिया गया है खेलो इंडिया यूथ गेम्स दो हज़ार तेईस में। ये चार स्पोर्ट ऐड किए गए, ध्यान रखना। आपको पूछा इनमें से कौन सा ऐड किया गया है, तो कैनोइंग इनमें से एक है जो जोड़ा गया है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स दो हज़ार तेईस की बात करें तो पांचवा ये एडिशन है। हुआ कहाँ पर है? तो मध्य प्रदेश के आठ सिटीज़ में हुआ है खेलो इंडिया यूथ गेम्स। अब देखिए आठ अलग अलग सिटी में ग्यारह स्थानों पर खेला गया है। मध्य प्रदेश में भोपाल में हुआ, इंदौर में हुआ, ग्वालियर में, उज्जैन में, महेश्वर, जबलपुर, मंडला और बालाघाट, ये आठ स्थान। यहाँ पर साइकिलिंग स्पोर्ट इवेंट है, ये नई दिल्ली में हुई थी। खेलो इंडिया यूथ गेम्स दो हज़ार तेईस का पांचवा एडिशन में फर्स्ट रैंक रही है वो महाराष्ट्र की रही है। छप्पन गोल्ड, पचपन सिल्वर, पचास ब्रॉन्ज, महाराष्ट्र टॉप पर, सेकंड हरियाणा, थर्ड आपका मध्य प्रदेश। नेक्स्ट सवाल है, निम्नलिखित में से कौन मराठा सरदार थे? तो चार मराठा सरदार याद आता होगा आपको, होलकर थे, सिंधिया थे, गायकवाड़ थे, भोंसले थे। तो सिंधिया, होलकर, भोंसले, गायकवाड़, ये सभी मराठा। तो एक दो तीन तीनों करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार तेलंगाना से संबंधित है? तेलंगाना का दोस्तों बोनालू फेस्टिवल और बथुकमा दोनों ही तेलंगाना के फेस्टिवल है, ध्यान रखिएगा। दशहरा फेस्टिवल भी तेलंगाना में मनाया जाता है, तो दशहरा तेलंगाना में, बोनालू, बथुकमा तेलंगाना। अब तेलंगाना का आपको पूछे कभी भी आप कहेंगे सवाल अलग अलग पूछा हुआ है कि बोनालू फेस्टिवल कहाँ का है, तो बोनालू है दोस्तों तेलंगाना। बोनालू आपको बोना है, तेल बोना है, ऐसी चीज़ बोनी है कि तेल निकाल दो आप उसका। बथुकमा भी तेलंगाना। नेक्स्ट सवाल देखते हैं यहाँ पर नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे पाँच के अकॉर्डिंग, यहाँ पर नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे पाँच का दोबारा पूछ लिया। इससे पहले पूछा था महिला ज़्यादा या फिर पुरुष ज़्यादा, तो वहाँ पर मैंने बताया कि महिला ज़्यादा। महिला कितनी ज़्यादा है एक हज़ार पुरुषों पर, तो उस समय मैंने आपको बताया एक हज़ार बीस है, ये महिला ज़्यादा है एक हज़ार बीस है। और सेक्स जो लिंगानुपात जन्म के समय है वो कुछ नौ सौ उनतीस था, वो कम था, लेकिन यहाँ पर ज़्यादा है। किसी अर्थव्यवस्था में उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं के कुल मूल्य की गणना निम्नलिखित में से किस विधि से की जाती है? तो यहाँ पर राष्ट्रीय आय की गणना है वो तीन प्रमुख विधि, मूल्यवर्धित विधि, व्यय विधि, आय विधि है, इनसे गणना की जाती है। मूल्यवर्धित विधि है जिसका मूल्य चेंज होता रहता है। मूल्यवर्धित विधि में किसी उत्पाद के उत्पादन के प्रत्येक चरण में जोड़े गए मूल्य को मूल्यवर्धित विधि कहा जाता है। आय विधि है भूमि और श्रम जैसे उत्पादन कारकों को कंसिडर करते हुए। व्यय विधि में आपका इन्वेस्टमेंट है, उपभोग है, उन पर कितना खर्च आया, वो सब कुछ। नेक्स्ट वाले, कौन सा दूरसंचार संगठन फाइव जी स्पेक्ट्रम नीलामी में सबसे अधिक खर्च करने वाला बनकर उभरा है? तो फाइव जी स्पेक्ट्रम नीलामी हुई है, उसमें सबसे अधिक जो ऑक्शन में बोली लगाई थी वो रिलायंस जियो ने खरीदी थी फाइव जी स्पेक्ट्रम। रिलायंस जियो ने टोटल अट्ठासी हज़ार अठहत्तर करोड़ की फाइव जी स्पेक्ट्रम जो ऑक्शन है उसमें बोली लगाई थी अट्ठासी हज़ार अठहत्तर करोड़ फर्स्ट फाइव जी जो कि जियो ने लगाई। सेकंड भारतीय एयरटेल ने खरीदे तैंतालीस हज़ार चौरासी की। थर्ड वोडाफोन आइडिया ने अट्ठारह हज़ार सात सौ निन्यानवे। चौथे स्थान पर है अडानी ग्रुप दो सौ बारह करोड़। तो बाकी सभी ने यहाँ पर हज़ारों में खरीदे हैं। अडानी ने चौथे स्थान पर दो सौ बारह करोड़ में, जियो, भारतीय एयरटेल, वोडाफोन आइडिया का आप देख सकते हो रेस्पेक्टिव। नेक्स्ट यहाँ पर इस शिफ्ट का अंतिम सवाल, हिमालय पर्वत के रेफरेंस में कौन सा कथन सही नहीं है। हिमालय की एक अलग से वीडियो डाला हुआ है जहां से बार सवाल नहीं आते टी सी एस की। Himalaya top trending G K search करना, टी सी एस इंपॉर्टेंट जो कि दिल्ली पुलिस की सीरीज चल रही है उसमें भी डाल दिया था मैंने। हिमालय का एक जो चाप बनता है, टोटल हिमालय जो ऊपर से रेंज रहती है, ये इस प्रकार आरक बनता है हिमालय का, तो वो आरक है दोस्तों चौबीस सौ किलोमीटर का। कितना है? चौबीस सौ किलोमीटर का। यहाँ पर बयालीस सौ किलोमीटर है, वो कि गलत है। जो कि सबसे ऊपर आपको महान हिमालय, फिर लघु हिमालय और सबसे नीचे आपको बाह्य हिमालय है। तो ये पूरा आरक रहता है हिमालय का, यहाँ से ऊपर से लेकर फिर पूर्व तक, वो है चौबीस सौ किलोमीटर का। इसकी चौड़ाई ज़्यादा रहती है ऊपर, कश्मीर में चौड़ाई ज़्यादा रहती है चार सौ किलोमीटर के आसपास, और धीरे धीरे इसकी चौड़ाई इस प्रकार कम होती जाती है। नेक्स्ट लास्ट स्थान जो अरुणाचल प्रदेश में चौड़ाई एक सौ पचास किलोमीटर रह जाती है। तो सेकंड वाला स्टेटमेंट करेक्ट है, फर्स्ट वाला रॉन्ग है। और ये हिमालय सिंधु से ब्रह्मपुत्र तक, पश्चिम से पूर्व, पश्चिम से पूर्व की तरफ फैला हुआ सिंधु से ब्रह्मपुत्र तक। हिमालय की सर्वोच्च ऊंची चोटी है वो आपकी माउंट एवरेस्ट आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट छियासी मीटर या फिर उनतीस हज़ार अट्ठाईस फीट की। नेक्स्ट अपन देखते हैं यहाँ पर अगली शिफ्ट के जीके के सवाल। इस शिफ्ट में आपको मिल जाएंगे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के दस सवाल। इसके अतिरिक्त यहाँ पर इस शिफ्ट में जो वेटरनरी है, सिंपल रीजनिंग के भी दस सवाल हैं, और वेटरनरी में knowledge of veterinary medicine and their use के दस सवाल, दस नहीं इसके बीस हैं। और उसके बाद भी है यहाँ पर knowledge of veterinary instrument and their use, इनके भी बीस सवाल। फिर यहाँ पर डिजीज ट्रीटमेंट के भी सवाल पूछे गए हैं। अपन अगले शिफ्ट के जीके के देखते हैं डायरेक्टली। तो अगली शिफ्ट है I T B P पंद्रह सितंबर, जो थर्ड शिफ्ट है H C head constable education and stress controller. तो ई एस सी की जो शिफ्ट है H C E S C पंद्रह सितंबर को जो हुआ है हेड कांस्टेबल की एजुकेशन एंड स्ट्रेस काउंसलर। तो इसमें जीके के सवाल, सतत विकास लक्ष्य किस संगठन द्वारा अपनाया गया? ऊपर आपने सतत विकास लक्ष्य देखे थे सत्रह लक्ष्य, यूनाइटेड नेशंस ने इसको अपनाया था। यू एन जी ए ने दो हज़ार पंद्रह में घोषणा की कि नेक्स्ट पंद्रह साल दो हज़ार तीस तक अपन को सत्रह लक्ष्य हासिल करना है। भुखमरी को समाप्त करना था, ठीक है, पहला लक्ष्य गरीबी को समाप्त करना, दूसरा भुखमरी, ये सभी आपने देखे। पर्यावरण नियमों को मजबूत करने के लिए दो हज़ार बाईस में भारत सरकार द्वारा निम्नलिखित में से किस एक्ट में अमेंडमेंट किया गया है? पर्यावरण नियमों को मजबूत करने के लिए पर्यावरण भारतीय पर्यावरण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में अमेंड किया गया है। अगला सवाल है दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत में साक्षरता दर स्त्री पुरुष के बीच का अंतर क्या है? अब साक्षरता दर है, लेटेस्ट डाटा बताता है कि चौहत्तर पॉइंट जीरो चार फीसदी है, जिसमें पुरुषों की है बयासी पॉइंट चौदह, महिलाओं की है दोस्तों वो है पैंसठ पॉइंट छियालीस।
और इसका अंतर कुछ सोलह पॉइंट छः का रहता है वैसे, लेकिन जो प्रीवियस डाटा है ज़्यादातर आपको ये डाटा भी देखने को मिल सकता है कि भारत की साक्षरता बहत्तर पॉइंट अंठानवे फीसदी है, जिसमें पुरुषों की है, इससे पहले वाले सवाल में इससे पूछा गया था चौंसठ पॉइंट छः थी पुरुषों की, और महिला की सॉरी महिला की चौंसठ पॉइंट छः, पुरुषों के अस्सी पॉइंट नौ। इनका एग्जैक्ट अंतर आप देखेंगे तो सोलह पॉइंट सत्ताईस के आसपास आएगा, लोग लगभग सोलह पॉइंट तीन आप कह सकते हो। तो ये इस डाटा के अकॉर्डिंग सवाल पूछा है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है, भारतीय संविधान का भाग चार ए किससे संबंधित है? चार ए है वो मौलिक कर्तव्य से संबंधित है, फंडामेंटल ड्यूटीज से संबंधित है। फोर ए है मौलिक कर्तव्य, उन्नीस सौ छिहत्तर में ऐड हुआ, बयालीसवें संविधान संशोधन है। अगला सवाल, I P L दो हज़ार तेईस की ट्रॉफी किस टीम ने जीती? I P L दो हज़ार तेईस की ट्रॉफी है वो चेन्नई सुपर किंग्स ने जीती है, चैंपियन रही है, पांचवी बार सबसे अधिक बार विजेता है I P L की सी एस के। उप विजेता यहाँ पर जी टी गुजरात टाइटंस है, पिछली दो हज़ार बाईस की विजेता उप विजेता रह गई है गुजरात टाइटंस। सबसे अधिक रन I P L दो हज़ार तेईस में है, जिन्हें ऑरेंज कैप दी जाती है वो शुभमन गिल के हैं, जी टी से खेलते हैं, आठ सौ नब्बे रन है। सबसे अधिक विकेट है, पर्पल कैप है मोहम्मद शमी के नाम है, अट्ठाईस विकेट लिए थे। सबसे जो emerging player of the season का अवार्ड मिला यशस्वी जायसवाल, राजस्थान रॉयल्स से खेलते हैं। Most valuable player of the season का मिला शुभमन गिल को। निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार ओडिशा से संबंधित नहीं है? ओडिशा में आप त्यौहार देखेंगे तो डोला पूर्णिमा ओडिशा में, जनहई ओसा, धन्नु जात्रा, ये सभी ओडिशा में फेस्टिवल रहते हैं। डोला पूर्णिमा, जनहई ओसा, धन्नु यात्रा। जो वट पूर्णिमा है, वट पूर्णिमा कहाँ का फेस्टिवल है? एक तो ये उत्तर भारत का है और पश्चिम भारत में महाराष्ट्र, गोवा, गुजरात का है। वट पूर्णिमा होती है हिंदू कैलेंडर के जेठ महीने की, ज्येष्ठ महीने की जो पूर्णिमा है वो वट पूर्णिमा। वट पूर्णिमा को वट सावित्री व्रत भी कहा जाता है, सावित्री देवी का व्रत रखा जाता है इसमें। वट यानी जो वृक्ष है, वट बरगद वृक्ष है, इसकी इसमें महिलाएं धागा बांधकर अपने पति के प्रति प्यार है उसको मजबूत करती हैं। तो ये उत्तर भारत का है, साथ ही साथ पश्चिम भारतीय राज्य महाराष्ट्र, गोवा और गुजरात की है फेस्टिवल what पूर्णिमा, ज्येष्ठ माह की पूर्णिमा। भारत में उन्नीसवीं सदी के ब्रिटिश प्रशासन के रेफरेंस में निम्नलिखित में से किसे मुनरो व्यवस्था के नाम से जाना जाता है? मुनरो व्यवस्था रेतवाड़ी व्यवस्था है, क्योंकि इसकी शुरुआत थॉमस मुनरो ने की थी अठारह सौ बीस में। रेतवाड़ी व्यवस्था अठारह सौ बीस में मद्रास के उस समय तत्कालीन जो गवर्नर थॉमस मुनरो ने रेतवाड़ी व्यवस्था की शुरुआत की। एक सवाल पूछा हुआ याद आ रहा है टीसीएस का, रेतवाड़ी व्यवस्था में रैयत किसको दर्शाता है? रैयत का क्या मतलब है? रैयत का मतलब है दोस्तों यहाँ पर किसान है। रेत यानी किसान है, जो कि यहाँ पर इस व्यवस्था में किसानों को भूमि का मालिकाना हक दिया गया। रेतवाड़ी व्यवस्था अठारह सौ बीस में थॉमस मुनरो, जिसे मुनरो व्यवस्था कहते हो, इसके तहत लगभग इक्यावन फीसदी भूमि आई है। इसमें रेतों को मालिकाना हक दिया गया। भू राजस्व का निर्धारण भूमि के क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग यहाँ पर किया गया। इसके अतिरिक्त भू राजस्व व्यवस्था में आप देखेंगे तो स्थायी बंदोबस्त, रेतवाड़ी, महालवाड़ी, मनसबदारी व्यवस्था किनकी है? अकबर की है। अकबर के काल में पंद्रह सौ पचहत्तर में मनसबदारी व्यवस्था। स्थायी बंदोबस्त किसके काल में? कॉर्नवालिस के काल में अठारह सत्रह सौ तिरानवे में स्थायी बंदोबस्त है सत्रह सौ तिरानवे। रेतवाड़ी अठारह सौ बीस थॉमस मुनरो। महालवाड़ी व्यवस्था अठारह सौ बाईस में हॉल्ट मैकांजी ने शुरू की और अठारह सौ तैंतीस में लॉर्ड विलियम बेंटिक ने इसको और समीक्षा की थी।
अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर अपन, अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार के लिए शॉर्टलिस्ट होने वाली पहली हिंदी भाषा की पुस्तक निम्नलिखित में से कौन सी है? इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार दिया गया है टॉम्ब ऑफ सैंड यानी रेत की समाधि। रेत की समाधि जो पुस्तक है, जो नॉवल है, वो गीतांजलि श्री का नॉवल है। ये नॉवल दो हज़ार अठारह में इन्होंने लिखा था और दो हज़ार इक्कीस में इसे अनुवादित किया है डेजी रॉकवेल ने, अंग्रेजी में अनुवादित किया डेजी रॉकवेल ने। और ये दो हज़ार बाईस का इंटरनेशनल बुकर प्राइज जीता है दो हज़ार बाईस का, वो टॉम्ब ऑफ सैंड उपन्यास यानी रेत की समाधि जो कि गीतांजलि श्री का उपन्यास ने अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जीता है। ये जो बुकर पुरस्कार है दो हज़ार पाँच में अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार की शुरुआत हुई, यू के के द्वारा ये दिया जाता है। गीतांजलि श्री की नॉवेल टॉम्ब ऑफ सैंड ने दो हज़ार बाईस में जीता और इसको अनुवाद किया था डेजी रॉकवेल ने। अब दो हज़ार तेईस में भी अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार दिया जा चुका है। तो दो हज़ार तेईस में इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार के विजेता है जॉर्जी गोस्पिनोव। तो जॉर्जी गोस्पोदिनोव हैं, इनका उपन्यास टाइम शेल्टर जो बुल्गारिया भाषा में लिखा गया है, इस हेतु इन्हें दिया गया है। नेक्स्ट सवाल है, सोमनाथ मंदिर जिसे सुल्तान महमूद ने निशाना बनाया था, तो महमूद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था। ये सोमनाथ मंदिर है गुजरात में। और उस समय सवाल पूछ लें, जब महमूद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया, गुजरात पर आक्रमण किया, उस दरमियान गुजरात का शासक कौन था? तो सवाल पूछा हुआ ऑलरेडी टी सी एस ने, तो भीम प्रथम था उस समय गुजरात का शासन, क्योंकि सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था गुजरात में जो मंदिर है महमूद गजनवी ने, वो एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में किया था, पच्चीस छब्बीस में आता है। जून दो हज़ार तेईस में दीनदयाल अंत्योदय योजना, ये राष्ट्रीय शहरी आजीविका mission D N Y N U L M, इस मिशन ने महिला उद्यमियों को सशक्त बनाने के लिए किस संगठन के साथ साझेदारी की है? तो दो हज़ार तेईस का करंट अफेयर्स, तो यहाँ पर U U N U L M D A Y यानी दीनदयाल अंत्योदय जो योजना है एन यू एल एम वाली, यानी राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन दीनदयाल अंत्योदय की, इसमें यू एन डी पी ने एग्रीमेंट किया है इस योजना में। यू एन डी पी यानी यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम में, ताकि महिलाओं को यहाँ पर सशक्त बनाया जा सके, महिलाओं की उद्योगों में भागीदारी सुनिश्चित की जा सके, महिलाएं कहीं ना कहीं इंडस्ट्री में आए। यू एन डी पी और D N U L M के साथ साझेदारी का यही उद्देश्य है, जो विशेष रूप से अर्थव्यवस्था की देखभाल, डिजिटल अर्थव्यवस्था, इलेक्ट्रिक गतिशीलता, अपशिष्ट प्रबंधन, खाद्य पैकेजिंग, इन सभी में महिलाओं के सशक्त बनाने पर ध्यान देती है। नेक्स्ट सवाल, यहाँ पर एक फॉर्मूला दिया गया है, ये फॉर्मूला है सकल घरेलू उत्पाद को व्यक्त करता है, यानी gross domestic product G D P का फॉर्मूला है। इसके अंतर्गत आपको कंज्यूमर के द्वारा किया गया खर्च प्लस जो व्यवसाय में इन्वेस्टमेंट हुआ है प्लस सरकार का खर्च है, इसके अंतर्गत शुद्ध निर्यात कहेंगे, यानी एक्सपोर्ट माइनस आप इंपोर्ट करेंगे, तो यहाँ से आपका निकल के आएगा जी डी पी। अब जी डी पी में सबसे अधिक परिवर्तनीय माना जाता है।
इस फॉर्मूले में कौन सा चर है, वेरिएबल है, वो सबसे अधिक चेंज होता है? तो चर में आई है, आई है ये सबसे अधिक चेंज होता है। निवेश कोई फिक्स नहीं है, चेंज होता रहता है। बाकी आप देखेंगे उपभोक्ताओं के द्वारा कुल खर्च, कंज्यूमर जो खर्च करेंगे वो सी है। आई यानी व्यवसायों के द्वारा कुल निवेश है, वस्तुएं एवं सेवाओं पर जो खर्च है, कुल टोटल निवेश है वो फिक्स नहीं है। जी सरकार द्वारा कुल खर्च है और एक्स माइनस I am शुद्ध निर्यात है, निर्यात में से आयात घटाने पर एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट। निम्नलिखित में से किस वैधानिक निकाय के द्वारा समष्टि अर्थशास्त्रीय नीतियों का अनुपालन किया जाता है? तो यहाँ पर आप विकल्प देखेंगे कि R B I Reserve Bank of India समष्टि अर्थशास्त्रीय नीतियों का पालन करती है या फिर सेबी करती है। सेबी भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड, तो दोनों ही करेक्ट हो जाएगा। आर बी आई और सेबी दोनों ही समष्टि अर्थशास्त्रीय नीतियों का अनुपालन करती है। समष्टि अर्थशास्त्र में पूरा अर्थशास्त्र आ जाता है। समष्टि को आप मैक्रो इकोनॉमिक्स बोलते हो और व्यष्टि को माइक्रो बोलते हो। तो समष्टि सभी के लिए है, माइक्रो वाली है वो इंडिविजुअल के लिए है। समष्टि अर्थव्यवस्था सभी लोगों को विकास के समान अवसर उपलब्ध कराती है। लोगों का विकास करने के लिए नीति को समष्टि आर्थिक नीति कहते हैं। अब ऑप्शन में सेबी था तो सेबी की स्थापना आपको पता होना चाहिए। सेबी को वैसे उन्नीस सौ अट्ठासी में स्थापित किया गया था। वैधानिक दर्जा सेबी एक्ट उन्नीस सौ बानवे के जरिए दिया गया है। उन्नीस सौ बानवे में वैधानिक दर्जा दिया गया, शक्तियां दी गई। उन्नीस सौ अट्ठासी में सेबी स्थापित है। सेबी क्या करती है, विशेषकर जो शेयर मार्केट है इनको कंट्रोल करती है सेबी। शेयर मार्केट के लिए trading N S E, national stock exchange और बी एस ई के जरिए होती है। निफ्टी और इधर आपका सेंसेक्स है, तो निफ्टी है, सेंसेक्स है, ये सारा कुछ खेल है। सेबी के अंडर में नियम बनते हैं इन सभी की। तो सेबी की स्थापना अट्ठासी में हुई है और यहाँ पर सेबी और आर बी आई दोनों ही समष्टि अर्थशास्त्रीय नीति जो मैक्रो इकोनॉमिक्स हैं इनके अनुपालन इसमें होती है। अब समष्टि मैक्रो इकोनॉमिक्स में क्या क्या आ जाते हैं, तो सब कुछ आ जाते हैं बड़े बड़े तौर पर राष्ट्रीय आय, उत्पादन, रोजगार, बेरोजगारी, सामान्य कीमत स्तर, मुद्रा संकुचन। और वेस्ट में क्या होता है, इंडिविजुअल होता है। माइक्रो में इंडिविजुअल के लिए देखा जाता है कि वो कितना कमा रहा कर रहा है। तीन तलाक की प्रथा को अपराध घोषित करने के लिए भारत सरकार द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम बनाया गया? ट्रिपल तलाक को खत्म करने के लिए दो हज़ार उन्नीस में एक्ट पारित हुआ, जो एक्ट का नाम है मुस्लिम महिला विवाह अधिकार संरक्षण एक्ट दो हज़ार उन्नीस है। ट्रिपल तलाक को बैन करने के लिए ट्रिपल तलाक के केस में यहाँ पर इलीगल किया गया और जो ट्रिपल तलाक इस टाइप से कानूनी गैर कानूनी हरकतें करेगा तो उन्हें तीन साल की जेल का प्रावधान यहाँ पर किया गया है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी पूर्व की ओर बहती है? पूर्व की ओर बहने वाली नदियां जैसे ये भारत है, यानी इस साइड बहने वाली नदी जो अपना जल बंगाल की खाड़ी में गिराती है वो पूर्व की ओर है, जो अरब सागर में गिराती है वो पश्चिम की ओर बहने वाली है। तो बंगाल की खाड़ी में जल गिराने वाली पूर्व की ओर नदी में वैतरणी नदी है, पेरियार साबरमती माही है वो पश्चिम में। पश्चिम में नर्मदा, माही, साबरमती, ताप्ती, कालिंदी, शरावती, भरतपूजा, पेरियार है, ये है पश्चिम में बहने वाली नदियां हैं। इस साइड अरब सागर में जल गिराती है। पूर्व में बहने वाली में दामोदर, स्वर्ण रेखा और पोनियार, महानदी, गोदावरी, कृष्ण कावेरी, पे, पेनार, ब्राह्मणी, बेतरणी, शारदा, वेगई। वेतरणी नदी कहाँ पर है दोस्तों? उड़ीसा में।
अगला सवाल है दो हज़ार बाईस के कॉमनवेल्थ गेम में पुरुषों की ट्रिपल जंप में गोल्ड मेडल किसने जीता? तो मैंने कॉमनवेल्थ गेम का ऑलरेडी बताया है, विशेषकर भारत ने जो गोल्ड मेडल जीते उनका आपको पता होना चाहिए। तो राष्ट्रमंडल खेल में गोल्ड मेडल जो भारत ने टोटल जीते हैं बाईस, उनमें से ट्रिपल जंप का जीता है एल्डोस पॉल। तो एल्डोस पॉल ने ट्रिपल जंप का है वो एल्डोस पॉल ने जीता है। भारत के जो दो हज़ार बाईस के कॉमनवेल्थ गेम जो बर्मिंघम इंग्लैंड में हुए हैं, जिसमें भारत की रैंक रही है चौथी। इंग्लैंड में आयोजित बर्मिंघम में आयोजित कॉमनवेल्थ गेम में भारत की रैंक चौथी। गोल्ड भारत ने जीते हैं बाईस, सिल्वर जीते हैं सोलह, ब्रॉन्ज जीते हैं तेईस। तो ब्रॉन्ज तेईस, बाईस, सोलह, टोटल भारत के इकसठ मेडल। नेक्स्ट सवाल है तेलुगु भाषा के रेफरेंस में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तेलुगु भाषा की बात करें तो यहाँ पर भाषाओं के द्रविड़ परिवार की भाषा, बिल्कुल दक्षिण द्रविड़ परिवार की भाषा है, तो एक वाला तो सही है ही है। दो है कि उन्हें उन्नीस सौ अट्ठासी में शास्त्रीय भाषा का दर्जा, भाई उन्नीस सौ अट्ठासी में कोई भी भाषा को शास्त्रीय भाषा का दर्जा नहीं था, तेलुगु तो तेलुगु तो दूर की बात है। अब यहाँ पर करेक्ट गलत हो जाएगा सेकंड वाला स्टेटमेंट, क्योंकि शास्त्रीय भाषा वर्तमान में छह है। इन छह की शुरुआत हुई है तमिल से। तमिल को पहला शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया दो हज़ार चार में। दो हज़ार चार में तमिल बनी शास्त्रीय भाषा, दो हज़ार पाँच में संस्कृत बनी, दो हज़ार आठ में कन्नड़ बनी, दो हज़ार आठ में तेलुगु भी बनी। तो तेलुगु उन्नीस सौ अट्ठासी की बजाय दो हज़ार आठ में बनी है दोस्तों क्लासिकल लैंग्वेज। मलयालम दो हज़ार तेरह में, ओडिया दो हज़ार चौदह में। लेटेस्ट जो शास्त्रीय भाषा दो हज़ार चौदह में। शास्त्रीय भाषा से टीचर्स ने काफ़ी सवाल पूछे, तो एक बार दोबारा रिवाइज करो आप। टोटल छह क्लासिकल लैंग्वेज में पहली है तमिल, दूसरी है संस्कृत, तीसरी है कन्नड़, उसके बाद है तेलुगु, फिर मलयालम और उड़िया। तो T S K T M O है, ये है तेलुगु आपकी बनी है दो हज़ार आठ में, तमिल दो हज़ार चार में, संस्कृत पाँच में, फिर कन्नड़ आठ, तेलुगु आठ, मलयालम तेरह, उड़िया चौदह में। अगला सवाल यहाँ पर देखते हैं, इसके पत्ते आँख की फुंसी के लिए लाभदायक है। किसके पत्ते आँख की फुंसी के लिए लाभदायक है? आँख की फुंसी के लिए, आँख की फुंसी हो जाए तो इसके पत्ते लाभदायक हैं। इससे प्राप्त गोंद, यानी ये कौन सा है जिससे गोंद भी प्राप्त होता है, विकल्प आधारित आप देखेंगे। गोंद का प्रयोग शारीरिक शक्ति की वृद्धि के लिए किया जाता है, शारीरिक शक्ति की वृद्धि होती है इससे प्राप्त गोंद में। ये औषधीय पादप है, तो बबूल है पादप, बबूल पादप की जो पत्ते हैं आँख की फुंसी के लिए लाभदायक है और गोंद है शारीरिक वृद्धि के लिए उत्तरदायी है, शक्ति के लिए उत्तरदायी है। बेंगलुरु में भारतीय विज्ञान संस्थान इंडियन साइंस जो इंस्टीट्यूट है ये बेंगलुरु में है और यहाँ पर परम प्रवेग स्थापित किया गया है, जो सुपर कंप्यूटर परम प्रवेग है। ये आपको पूछा परम प्रवेग क्या है? परम प्रवेग एक सुपर कंप्यूटर है जो आई I S C Bengaluru में स्थापित और चालू किया गया। भारत में सबसे तेज सुपर कंप्यूटर अभी लेटेस्ट जुलाई का ही ये करंट अफेयर है। भारत में सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है जिसका नाम है दोस्तों ए ऐरावत। ऐरावत सुपर कंप्यूटर है, सबसे तेज ए आई सुपर कंप्यूटर है जो कि सीडैक पुणे में स्थापित किया गया है। वर्ल्ड वाइज इसकी पिचहत्तरवीं रैंक है, इतना तेज है कि विश्व में पिचहत्तरवें स्थान पर है। स्पीड इसकी तेरह हज़ार एक सौ सत्तर टेटा टेराफ्लॉप्स है। और बाकी यहाँ पर भारत में और कौन सा तेज सुपर कंप्यूटर है तो ए परम सिद्धि ए आई सुपर कंप्यूटर एक सौ इकतीसवें स्थान पर है, प्रत्युष सुपर कंप्यूटर एक सौ उनहत्तर स्थान पर है।
अगला सवाल यहाँ पर नोबेल प्राइज का आपको पूछा है कि भौतिकी का नोबेल प्राइज, फिजिक्स का नोबेल प्राइज दो हज़ार बाईस में दिया गया है। ये तीन जने हैं, Alain Aspect, Alain Aspect physics का, जॉन एफ क्लोजर फिजिक्स का, एंटोन जिलिंगर फिजिक्स का। जिलिंगर, क्लोजर, एस्पेक्ट को जो फिजिक्स का अवार्ड दो हज़ार बाईस में मिला है नोबेल, ये किस हेतु मिला है? तो हेतु है यहाँ पर तीनों ही, उलझे हुए फोटोनों के साथ प्रयोग, बेल असमिकाओं का उल्लंघन स्थापित करना, क्वांटम सूचना विज्ञान का पथ प्रदर्शन। इन तीनों हेतु फिजिक्स का नोबेल मिल गया है इन तीनों वैज्ञानिकों को। अब दो हज़ार बाईस के सभी नोबेल प्राइज एक नज़र में देख डालते हैं। दो हज़ार बाईस में साहित्य का नोबेल प्राइज किसे दिया गया? साहित्य का एनी अर्नॉक्स को दिया गया। जो एनी अर्नॉक्स है, लिटरेचर साहित्य का नोबेल प्राइज है, वो एनी अर्नॉक्स को दिया गया है साहित्य का। रसायन विज्ञान का किसे दिया गया दो हज़ार बाईस में? तो Caroline Bertozzi, Caroline Caroline Bertozzi, Morten Meldal, Barry Sharpless, इनको दिया गया केमिस्ट्री का, क्विक केमिस्ट्री और बायो आर्थोगोनल केमिस्ट्री की नींव स्थापना के लिए। मेडिसिन का दो हज़ार बाईस नोबेल प्राइज चिकित्सा का दिया गया है, वो स्वेंते पाबो को दिया गया है। स्वेंते पाबो चिकित्सा का दिया गया है पाबो को, विलुप्त हो रहे होमिनिड जीनोम और मनुष्य के विकास पर उनके शोध हेतु। अर्थशास्त्र का नोबेल दो हज़ार बाईस में Ben S Bernanke, Douglas W Diamond, Philip H Dybvig को दिया गया है वित्तीय संकट और बैंक पर शोध के लिए। नोबेल शांति पुरस्कार है एल एस बियालियास्की, मेमोरियल मानवाधिकार संगठन रशिया, नागरिक स्वतंत्रता मानवाधिकार संगठन यूक्रेनी, इनको दिया गया है सत्ता की आलोचना करने के अधिकार को प्रोत्साहित करने और नागरिक के मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए। नेक्स्ट अपना अंतिम सवाल देख लेते हैं। दो हज़ार ग्यारह के सेंसस के अकॉर्डिंग कौन सा स्टेटमेंट सही है? ग्यारह की जनगणना भारत की जनगणना संगठन के द्वारा आयोजित होने वाले अट्ठारहवीं जनगणना, अट्ठारहवीं नहीं, इससे पहले मैंने बताई पंद्रहवीं थी, दो हज़ार ग्यारह की पंद्रहवीं जनगणना है। भारत में सबसे अधिक जनसंख्या है वो बिहार की है, राजस्थान की नहीं, तो ये भी गलत हो गया। तो दोनों ही स्टेटमेंट गलत हैं, क्योंकि आपकी सबसे अधिक सॉरी बिहार की जनसंख्या घनत्व अधिक, सबसे अधिक जनसंख्या है वो उत्तर प्रदेश की है और राजस्थान की नहीं है। बाकी यहाँ पर जनगणना की बात करें दो हज़ार ग्यारह की जनगणना अट्ठारह सौ बहत्तर से पंद्रहवीं जनगणना है, आज़ादी के बाद सातवीं है। और इक्कीस की जनगणना का मैंने बताया टोटल अट्ठारह भाषा में हो रही है, ग्यारह की सोलह में हुई थी, अठारह सौ बहत्तर में प्रारंभ हुई थी मेयो के काल में जनगणना, और इक्यासी में हुई थी नियमित है रिपन के काल में। और बाकी दो हज़ार इक्कीस की जनगणना है, सोलहवीं जनगणना है, स्वतंत्रता के बाद आठवीं है। दो हज़ार इक्कीस के विषय है जनगणना का जन भागीदार के साथ जन कल्याण, टोटल इकतीस प्रश्न पूछे जाएंगे। सबसे अधिक जनसंख्या है यू पी के फर्स्ट स्थान पर उत्तर प्रदेश की है, सेकंड है दोस्तों महाराष्ट्र की, इनका पूरा क्रम आपको याद रखना चाहिए। तीसरे स्थान पर बिहार है, चौथे स्थान पर पश्चिम बंगाल है। सबसे कम जनसंख्या सिक्किम की पहले स्थान पर, सेकंड मिजोरम की कम है, थर्ड अरुणाचल प्रदेश, फिर गोवा की।
तो ये जो सवाल पचास सवाल आपके कंप्लीट होते हुए जो I T B P exam में पूछे गए हैं, अभी लेटेस्ट पंद्रह सितंबर को जो एग्जाम हुआ था, एक्स्ट्रा फैक्ट कंप्लीट हो गए। पी डी एफ फाइल के लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा। और जो न्यू कैंडिडेट हैं, टेक्स्ट बुक से जुड़ना चाहते हैं, टेस्ट सीरीज अटेम्प्ट करना चाहते हैं, कोई भी एग्जाम की तैयारी करें तो टेस्ट सीरीज ज़रूर लगेगा। टेस्ट सीरीज से आपको सवाल का कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आपको एग्जाम से पहले ही पता चलेगा कहाँ पर आप गलतियाँ कर रहे हो। आप एक बार एग्जाम देते जाते हो, इससे पहले क्यों ना बहुत ज़्यादा एग्जाम देके आपका प्रैक्टिस बढ़ाई जाए, ताकि पता चले कहाँ कहाँ आपकी कमजोरी है, उसको सुधार कर सके। तो टी टी जी के कूपन कोड यूज़ करते हुए टेक्स्ट बुक आज ज्वाइन कर सकते हो, एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। Bye bye.